नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में उन तमाम खबरों की चर्चा करेंगे जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण साबित होंगी, लेकिन उसके पहले आज की हेडलाइंस पर डालते हैं एक नज़र। अमेरिकी चुनाव में भारतीय मूल की कमला हैरिस हो सकती हैं डेमोक्रेटिक पार्टी का चेहरा, भारतीय छवि का मिलेगा फायदा, बिगड़ सकता है अमेरिका का सियासी समीकरण। नेपाल में भारत की मदद से चल रही परियोजनाओं को लेकर जल्द हो सकती है बैठक, विवादों के बीच होने वाली बैठक होगी काफी अहम। तो चलिए आज की बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। इसी साल नवंबर में होने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद के चुनाव में भारतीय मूल की कमला हैरिस भी मैदान में हो सकती हैं। कमला हैरिस भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक हैं। मीडिया खबरों के मुताबिक राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार जो बिडेन के हाथों में संभावित उम्मीदवारों की लिस्ट देखी गई, जिसमें पहला नाम कमला हैरिस का था। अमेरिकी उपराष्ट्रपति चुनाव में अब ऐसी खबरें चल रही हैं कि अमेरिकी चुनाव में डेमोक्रेटिक पार्टी भारतीय मूल की कमला हैरिस को उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित कर सकती है। फिलहाल अमेरिका में भारतवंशियों का रुख डोनाल्ड ट्रंप की ओर माना जा रहा है, लेकिन कमला हैरिस की उम्मीदवारी इस पूरे समीकरण को बदलती नजर आ रही है। गौरतलब है कि 3 नवंबर को होने वाले अमेरिकी चुनाव में वर्तमान राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने वर्तमान उपराष्ट्रपति माइक पेंस को ही इस बार भी उपराष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार बनाया है। ऐसे में रिपब्लिकन पार्टी के दोनों उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं, जबकि डेमोक्रेटिक पार्टी ने अभी भी उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी पर कंफ्यूज नजर आ रही है। डेमोक्रेटिक पार्टी की इस उलझन को लेकर डोनाल्ड ट्रंप जो बिडेन और डेमोक्रेट्स को निशाना बना रहे हैं। कमला की भारतीय छवि और महिलाओं के अधिकारों की लड़ाई उनको एक मजबूत नेता के रूप में पेश करता है। आपको बता दें कि कमला की मां श्यामा गोपाल हैरिस भारत के तमिलनाडु की थी और पिता डोनाल्ड हैरिस जमैका से हैं। ऐसे में अफ्रीकन वोटर्स के लिए भी यह सही समीकरण होगा और यह डेमोक्रेट्स के लिए फायदे का सौदा हो सकता है। कमला हैरिस दो बार कैलिफोर्निया की अटॉर्नी जनरल रह चुकी हैं। उन्होंने हार्वर्ड से स्नातक और कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय से कानून की पढ़ाई की है। कमला हैरिस सैन फ्रांसिस्को में जिला अटॉर्नी जनरल के रूप में भी काम कर चुकी हैं। साल 2003 में ये सैन फ्रांसिस्को की जिला वकील बनी थीं और साल 2017 में कैलिफोर्निया से संयुक्त राज्य सीनेटर के रूप में शपथ ली थी। अगर कमला हैरिस को उपराष्ट्रपति का टिकट मिलता है तो ऐसा पहली बार होगा जब कोई अश्वेत महिला अमेरिका में किसी बड़ी पार्टी की ओर से उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनेगी।
भारत सरकार की आर्थिक मदद से चलने वाली परियोजनाओं की समीक्षा को लेकर भारत और नेपाल के राजदूत काठमांडू में मुलाकात कर सकते हैं। कोरोना महामारी को देखते हुए यह बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित करने की संभावना है। भारत नेपाल के बीच होने वाली यह बैठक भारत नेपाल ओवरसाइट मैकेनिज्म का एक हिस्सा होगी। आपको बता दें कि चालू द्विपक्षीय आर्थिक और विकास परियोजनाओं की समीक्षा के लिए इसे साल 2016 में स्थापित किया गया था। गौरतलब है कि नेपाल में संचालित परियोजनाओं के लिए भारत सरकार ने 800 करोड़ रुपए का आवंटन किया था। इन परियोजनाओं में सड़क निर्माण, 2015 में आए भूकंप के बाद पुनर्निर्माण कार्य, रेलवे लाइन सहित पशुपतिनाथ मंदिर में स्वच्छता सुविधा के निर्माण प्रमुख हैं। ऐसे में भारत और नेपाल के बढ़ते तनाव के बीच होने वाली यह बैठक काफ़ी अहम साबित होगी। आपको बता दें कि नेपाल ने साल 2017 में चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव पर हस्ताक्षर किए थे, जिसके तहत चीन ने नेपाल में राजमार्ग, हवाई अड्डे जैसे कई बुनियादी परियोजनाओं को शुरू करने का आश्वासन दिया था। भारत इसमें शामिल नहीं हुआ और इसे नेपाल का चीन की ओर झुकाव के तौर पर देखा गया। भारत नेपाल के बीच बात तब बिगड़ी जब साल 2019 में भारत ने नया नक्शा जारी करके जम्मू कश्मीर का विभाजन कर जम्मू कश्मीर और लद्दाख को दो अलग केंद्र शासित प्रदेश के रूप में दिखाया। साथ ही उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले के हिस्से के रूप में कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा को भी दिखाया था। भारत नेपाल के बीच यही क्षेत्र विवाद का कारण बना। आपको बता दें कि भारत नेपाल के बीच कालापानी, लिम्पियाधुरा, लिपुलेख भारत नेपाल और चीन के बीच एक विवादित क्षेत्र है। इसके बाद नेपाल ने भारत के नए नक्शे पर कड़ी आपत्ति जताई और आपसी बातचीत के माध्यम से हल करने की सलाह दी। इसके अलावा मानसरोवर यात्रा के लिए भारत द्वारा बनाई गई सड़क भी दोनों देशों के बीच विरोध को बढ़ावा दिया। जवाब के रूप में नेपाल ने भी राजनैतिक नक्शा जारी किया। और अब अंत में आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र डालते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। हाल ही में वैज्ञानिकों ने 125 वर्ष बाद मुंबई के पास माथेरान हिल स्टेशन में 77 नई प्रजातियों सहित तितलियों की 140 दुर्लभ प्रजातियों की खोज की है। इससे पहले साल अठारह सौ चौरानवे में जे ए बेंथम ने इस क्षेत्र में 78 तितली की प्रजातियों की पहचान किया था। बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी और सोमैया विद्या विहार विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों के शोध पत्र finding the forgotten gems revisiting the butterflies of Matheran after 125 years में माथेरान हिल स्टेशन में दुर्लभ तितलियों के बारे में जानकारी दी गई है। हाल ही में अखिल भारतीय बैंक कर्मचारी संघ यानी ए ने भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई द्वारा कोविड 19 से प्रभावित ऋणों के पुनर्गठन पर विशेषज्ञ समिति के प्रमुख के रूप में K.V.Kamath की नियुक्ति का विरोध किया है, क्योंकि K.V.Kamath के नाम पर सीबीआई में एफआईआर दर्ज है। आपको बता दें कि आईसीआईसीआई बैंक के पूर्व सीईओ और गैर कार्यकारी अध्यक्ष K.V.Kamath भी उस पैनल के सदस्य थे जब आईसीआईसीआई बैंक की पूर्व एमडी और सीईओ चंदा कोचर ने वीडियोकॉन समूह को गलत तरीके से ऋण दिया था, जिस पर फिलहाल सीबीआई द्वारा जांच की जा रही है। हाल ही के भारत पाकिस्तान सीमा के पास अटारी चेक पोस्ट पर सिंधु जल संधि के मुद्दे पर एक बैठक आयोजित करने के लिए पाकिस्तान द्वारा किए गए अनुरोध को भारत ने ठुकरा दिया है। भारत का मानना है कि एक आभासी बैठक किया जा सकता है, लेकिन पाकिस्तान फिजिकल बैठक पर जोर दे रहा है। भारत का तर्क है कि कोविड 19 महामारी के बीच भारत पाकिस्तान सीमा यात्रा करना उचित नहीं है। आपको बताते चलें कि सिंधु जल संधि पर आयोजित होने वाले बैठक का नेतृत्व दोनों देशों के सिंधु जल आयुक्त करते हैं। इन बैठक में सिंधु नदी प्रणाली से संबंधित बांधों और जल परियोजनाओं के निर्माण से संबंधित मुद्दों पर चर्चा होती है। पिछली बार यह बैठक इस्लामाबाद में साल 2019 में आयोजित किया गया था। समझौते के अनुसार 31 मार्च 2020 से पहले एक बैठक भारत में प्रस्तावित थी, जो कोविड 19 की वजह से नहीं हो पाई। लोकसभा के कर्मचारियों और अधिकारियों के लिए शुरुआती स्तर पर एक नया पाठ्यक्रम फ्रांसीसी भाषा का प्रारंभ किया गया। इस पाठ्यक्रम के तहत लगभग सत्तावन अधिकारियों को पंजीकृत किया गया है। पाठ्यक्रम शुरू करने का मकसद ये है कि इंटरकनेक्टेड दुनिया में भाषा का ज्ञान आवश्यक है। इस पहल को संसदीय अनुसंधान और प्रशिक्षण संस्थान लोकतंत्र यानी प्राइड द्वारा लागू किया जाएगा। भविष्य में लोकसभा में जर्मन, रूसी, स्पेनिश और अन्य महत्वपूर्ण विश्व भाषाओं को भी पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। आपको बताते चलें कि संसदीय कर्मचारियों, सांसदों और अन्य लोगों को संसदीय संस्थानों के विभिन्न विषयों में प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए साल 1976 में प्राइड की स्थापना किया गया था। 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य अंगदान के बारे में जागरूकता फैलाना है। भारत में प्रतिवर्ष हजारों मौतें ऑर्गन फेलियर की वजह से होती हैं। यदि समय रहते इस तरह के रोगियों को स्वस्थ अंग का प्रत्यारोपण कर दिया जाए तो उनका जीवन बचाया जा सकता है। आपको बता दें कि मानव अपने विभिन्न अंगों जैसे गुर्दा, फेफड़े, हृदय, नेत्र, यकृत, कॉर्निया, छोटी आंत, त्वचा ऊतक, हड्डी के ऊतक का दान कर सकता है। इसमें से कुछ अंगों का दान जीवित व्यक्ति भी कर सकता है, लेकिन अधिकतर अंगों का दान व्यक्ति की मृत्यु के बाद किया जा सकता है। विश्व भर में एक लाख से अधिक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें विभिन्न अंगों की आवश्यकता है।
फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।